दोस्तों हाली में तीन चार ऐसे केसे जा रहे हैं जहांपर enforcement डिरेक्टरेट की दौरा बहुत ही actively action लिये जा रहे हैं जिसमें आप देख सकते हो कि जारकंड के चीफ मिनिस्टर हेमन सोरेंजी की दौरा resignation दिया जाता है और फिर अब वो ED के सामने समन किये जा रहे हैं और उनके सामने वो question answer वो चल रहे हैं दूसरी तरफ देखी जाए तो लालू प्रशाद यादव जी और उनकी family के साथ में question सवाल जवाब है वो enforcement directorate लगातार कर रही है इसके अलावा एक case आपको बता है दिल्ली का जो exercise policies related है जिसके तहत जो शराब की दुकाने उनके license देने में कुछ गफले पाये गए उसको लेकर के enforcement directorate जो है वो hyper manner में activated है वो बात अलग है कि दिल्ली के chief minister अर्विंद केज रिवाल ने वहाँ पर प्रस्तूत होने से समन होने से मना कर दिया और वो कह रहे हैं कि हम तो protest करेंगे BJP के जो head quarter है उसके सामने बोले सारा का सारा मामला इस तरीके से है कि ED को जो है वो central government के दुआरा use किया जा रहा है against all those parties which are in opposition तो इस तरीके से हमें समझना जरूरी है कि actual में इन तीनों मामलों में case है क्या ठीक है और फिर हम समझेंगे कि enforcement directorate का का काम करने का तरीका क्या है किस तरीके से enforcement directorate अपनी power draw करती है क्या इसकी छोटी सी history है वो हमें glimpse लेने की कोशिश करेंगे जो कि आपको एक holistic approach develop करने में help करने वाली है जो चाहिए आपकी exam point office से देख लो या फिर आप मोटी मोटी बात करो तो एक general Indian citizen के तौर पर भी आप देखो न तो यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए तो सबसे पहला case तो है Heyman Sorin जी का case क्या है देखो जी जमीन को लेकर के fraud का मामला देखने को मिल रहा है कि mining की जो जमीन थी उसको लेने देने में और उसकी ownership transfer करने में बुला है जमीन माफिया land माफिया के साथ मिलकर के इन्होंने काम किया इस तरीके के allegations लगाए गए enforcement directorate के द्वारा एक चीज हमेशा ध्यान रखना ED कभी भी अपने मन से किसी भी case में नहीं enter होता है ED तभी enter होता है जब उनके सामने कोई complain आती है कोई case आता है that means पहले complain आएगी फिर उसके बाद में ED अपना action लेती है ध्यान रखना इस बात का ओके तो यहाँ पर land mining mining को लेकर के यह issue था इसमें आप देखोगे एक IS officer चवी रंजन है वो भी कहीं ना कहीं इसके मामले में एक कतना चपेट में आ चुकी है already और यहाँ पर यह मामला अब investigation के बाद में और जादा आगे खुलेगा कि कि किस करवट बैठेगा उट दूसरा case है वो है liquor case लेकर के आप दिल्ली की exercise policy आपको यह ध्यान होगा कि exercise duty है वो basically more or less state government के under control होती है ठीक है और उसमें भी अगर लिकर की बात आ जाया तो लिकर को अभी भी GST के अंडर में नहीं लाया गया है ऐसी परिस्तितियों में state government अपने हिसाब से rule regulation licensing इनका मामला state government ही tackle करती है तो दिल्ली में क्या है कि 2021 की जो exercise policy है उसके तहत यूँ कुछ ऐसा देखा गया कि दिल्ली government के द्वारा कुछ जो शराब के जो आप कह सकते हो दुकान दा रहा है या liquid traders है उन लोगों से इस तरीके से settlement कर लिया कि इन्होंने license उन गिने चुने लोगों को ज़्यादा दे दिया है उसके बदले में बॉले ली थी दिल्ली सरकार ने इस तरीके के case जो है वो highlight हो रहा है तो कहने का मतलब ही हो गया कि यहां पर एक आप कह सकते हो कि unbiased manner में license allocation किया गया जो कि कहीं नगे bidding या बोली के आधार पर दिया जाता है फिर मामला आ जाता है लालु पुरशाद यादव जी की family का देखो इनक थे तो बोलो उस समय इन्होंने land for job scam start किया था इसमें ये था कि ये railway में नोकरी देंगे आपको जमीन देनी पड़ेगी उसके बदले में इस तरीके के allegations लगाए गए और इसके चलते इनके family members से भी question पूछे जा रहे हैं चाहे फिर इनकी wife हो या इनकी बेटिया हो या फिर तेजश्वी तपश्वी यादव जी हो इनसे भी सवाल जवाब जो है वो लगातार हो रहे है अब देखो मामला यह है कि यहां पर enforcement directorate किस तरीके से इतना actively participate कर रही है देखो इस सारे cases है ना इनको combine करके term के अंडर आप ला सकते हो that is money laundering money laundering का मतलब एक simple सा simple शब्दों में किया हो कहने का मतलब आप छुपाते हो कि actual में आपने पैसा कहां से कमाया जबकि वो पैसा कमाने का जो तरीका था वो गलत था गैर कानूनन था तो इस तरीके के काम को आप बोलते हो money laundering और यही case कहीन है कि यहां पर उल्जा हुआ धिकरा है more or less तीनो cases में आप देखोगे क enforcement directorate जो है इसकी स्थापना की बात अगर की जाए तो एक मही 1956 में हो गई थी नाम दिया था इसको enforcement unit पर 1967 में आते आते इसका नाम फिर बदल दिया गया और नाम रग दिया enforcement directorate 1960 में इसका शुरुआत में जब establishment होई थी तो इसको रखा गया था Department of Economic Affairs Financial Ministry देखो बात ऐसी है कि जब मुद्दा पैसे के लेंदेन की आ रही है जब मुद्दा जब बाहर से पैसे आ रहे हैं जैसे आप जानते हो FDI भी आता है लोग जो है NGOs को donate भी करते हैं contribution भी करते हैं तो उन मामलों में कई बार गलत तरीके से भी पैसा आता है गलत तरीके के activities को promote करने का भी काम होता है तो ऐसी परिस्तितियों में हमारी government के दुआरा ये चीज महसूस की गई कि कैसे भी करके बाहर से आने वाले पैसे को हमें tackle करना है और गलत तरीके से कमाये हुए पैसे को भी हमें manage करना है tackle करना है तो उस चीज के लिए ये अपने आप में एक need महसूस की गई थी तो enforcement unit establish कर दिया गया था वो बात अलगे फिर उसके बाद में इस unit का काम करने का जो एक process है उसको और जाद एक्सपेंड कर दिया आज terrorism की बात कर लो wildlife hunting की बात कर लो copyright infringement criminal conspiracy cryptocurrency digital assets मतलब आपका कोई वीडियो है या XYZ कोई भी आपका digital asset है उससे related कोई case हो उन सब में enforcement direct rate जो है वो actively काम करत हुआ दिखाई दे देगा इसी वज़े से सवाल भी उठते हैं कई बार की central government के दौरा ordinary cases साधारन cases में भी ED को use किया जा रहा है यह अपने आप में कई बार सवाल भी उठाता है खेर अभी मुद्दा ही आता है हमारे सामने कि enforcement directorate जो है वो अभी किन-किन acts के तहत काम करता है वो कानून कौन-कौन से हैं उनकी बात की जाए तो देखो एक तो यहाँ पर आप देख सकते हो coffee posa ठीक है full form आप अच्छे से ध्यान रख लेंगे इसका नाम है conservation of foreign exchange and prevention of smuggling activities act of 1974 इसमें क्या है कि अगर किसी के पास में बाहर से कोई पैसा आ रहा है और उस पैसे का गलत तरी detention का मतलब आप समझ चुके होंगे कि अगर आपको किसी individual पर doubt है तो आप उस individual को एक तरीके से arrest कर सकते हो और arrest करने के बाद में आप उसके उपर उससे बातचीत करना है या फिर जो कुछ भी आपको action लेना है वो ऐसा नहीं कि पहले सुनवाई हो रही है prosecution हो रहा है फिर arrest नह के अलावा आपके पास में FEMA है that is foreign exchange management act of 1999 इसमें सीधी बात है इस act के तहत अगर कहीं पर भी money laundering का कोई case अगर ED के सामने आता है तो money laundering से related उस case में ED adjudicate कर सकता है जो सुनवाई होती है वो करना जैसे अरविंद केजरिवाल को समन किया गया है अरविंद केजरिवाल जी को क सारी चीजें और अगर कहीं पर कुछ गफला मिले तो penalty भी लगाई जा सकती है और फिर आ जाता है PMLA that is prevention of money laundering act of 2002 ये साफ साफ क्या कहता है कि अगर कहीं पर भी आपको मतलब एक money laundering का कोई issue दिखाई दे रहा है या गलत तरीके से पैसा कमाया हुआ दिखाई दे रहा है तो उस परिस्तिती में आप offender के किलाफ में कारवाई कर सकते हो उसकी जो भी property है जो भी cash आपको हाथ लग रहा है उसको एक बार confiscate कर सकते हो जबत किया जा सकता है यह यहाँ पर authority मिल जाती है और इसी act के आधार पर अभी ED के द्वारा actions लिए जा रहे है different इन तीनों cases के अंद इसके अलावा एक और आपके पास में act available है that is fugitive economic offender act of 2018 यह basically इन तरीके के लोगों के लिए है जो विजय माल्या, ललित मोदी, निरव मोदी, ठीका मेहुल चोकसी यह वो लोग है जिनोंने इंडिया में economic terms में या financial terms में crime किया भाग करके जान बचा करके वो छुपे बैठे ह बोला जाता है, तो उनको tackle करने के लिए कानून है, तो टोटल इन चार कानूनों के आधार पर यह जो ED है, यह अपने actions लेता है, अब सवाल यह कि ED का काम करने का तरीका क्या है, देखो जी PMLA के तहत, जो अभी यह काम हो रहा है ना भी, लालु पुशाद या इनके जो भी ह लग जाता है, कि हाजी कहां कहां पर कौन कौन से properties है, कौन से document है, क्या कागज है, कहां से आये हैं, वो बाद में पूछा जाएगा, पहले एक बार survey करो, फिर उसके बाद में अगर कहीं doubt लगे, कि हाँ यह थोड़ी संदिक दवस्तों लग रही है, पैसा cash बहुत बड़ा amount पर मिल गया, तो उसको फिर seize कर लिया जाएगा, वो section 17 के अंडर आ जाती है, और अगर वहां पर, जिस भी accused, जिसके खिलाप में complain की गई है, उसके उपर, अगर doubt जादा बन रहा है, तो हो सकता है, कि वहां पर section 19 लगाते हुए, arrest भी करना पड़े, फिर आप कहता है, section 50, PMLA वो यह कहता है, कि आपको directly search भी करने का allow किया जाता है, जो मैं आपको already बता चुका हूँ, कि आप बिना किसी, मतलब लालू पुशाद यादव जी का ले लिए, कि बिना उनको inform किये भी, उनके घर में या उनकी property में जाकर के, search operation conduct कराया जा सकता है, फिर उसके बाद में, ज card sheet तयार करनी पड़ती है, पूरी अपनी, जो भी सवाल, जवाब, जो कुछ भी करने, उसके बाद में, एक document तयार करके, और submit कर देना होता है, court के pass में, और एक बार अगर इस PMLA Act के आधार पर किसी को सजा मिलती है, तो वो सजा होती है, maximum कितना, लगबग, लगबग, 7 साल तो कुल मिला करके देखा जाए ना, तो यहाँ पर हमें एक मोठा सा जिस्ट लेने की ज़रुत थी, कि actual में ED काम कैसे करता है, कौन-कौन से कानून यहाँ पर apply हो रहा है, इन तीनो cases में, वो बात लगए कि आप देखोगे कि कितने करोडों का गफला मिला है, कितना यह मिला वो देखो figure मुझे नहीं लगता अपने लिए important है, अपने लिए important होता है, कि actual में काम कैसे हो रहा है, अब देखो यहाँ पर इस PMLA Act का या फिर Enforcement Directorate का लेकर के कई बार criticism भी होता है, वो criticism कैसे होता है, सबसे पहला point तो इसमें यह बताया जा रहा है, कि अगर किसी पर पी को आप क्या करते हो, arrest कर लेते हो, अब arrest करने के बाद में उससे आप पूस्तास करोगे, पूस्तास के basis पर आप उसके statement record करोगे, तो हो क्या रहा है यापर, कि statement जो record कर लिए ना आपने, उन statements को आप evidence की तरह use करते हो, ED जो है, जो भी statement लेती है ना, जैसे अभी लालो प individual के द्वारा दिये होई statement उसी के खिलाफ में आप use नहीं कर सकते है, या फिर किसी भी individual को खुद के खिलाफ में गवाई देने के लिए आप दबाव में नहीं ला सकते है, तो ये चीज कहीं ना कहीं एक तो criticism का कारण बनती है, दूसरा, PMLA Act के आधार पर अगर किसी को jail मिल रही है ना, तो bail मिलने में बड़ा time मिलता है, जल्दी से एक तरीके से आप कैसे कितना है कि वो बीच में break जो मिलता है ना, एक तरीके से bail है वो नहीं मिल पाती है, और इसके अलावा देखो, तो यहाँ पर conviction rate बड़ा कम है, that means case तो आते हैं बहुत सारे, but jail जो है final conviction, कि जो है, वो ज़्यादा political moments है, या political mode में कियो है रहता है, बजाए कि एक कैतना कि बिलकुल substantiate या grounded manner में, ठीक है, इसके अलावा एक point और यहाँ पर हमारे लिए important हो जाता है जानना, वो यह कि यहाँ पर जो भी ED के दुआरा PMLA Act के अंदर में, जो भी investigation की जाती है ना, उस investigation क आधार पर बनी हुई report जो है, वो evidence के तौर पर काम ली जाती है, किसी भी court सुनवाई में, अब आप यहाँ पर देखोगे, कि ऐसा कानून इकलौता केवल PMLA ही है, Prevention of Money Laundering Act ही इस चीज को allow करता है, पहले TADA, POTA, यह terrorism को रोकने के control करने के लिए कई acts थे, but उन acts को हटा दिय गया, बट अभी के time पर इकलौता यह कानून है, जिसके तहत investigating officer के सामने जो भी record ready होता है, वो court में, एक evidence की तरह काम में आता है, so the point is, कि यहाँ पर हमारे पास में, एक broader perspective आपके लिए तयार हो चुका है, कि actual में PMLA क्या है, actual में ED काम कैसे कर रहा है, और यह 3 case हैं क्या, जि जहाँ पर हेमन सोरेन जी को resign तक करना पड़िया chief ministership से, ठीक है जी, अब आप देखेंगे, civil servant भी इसमें सीधे आते हैं, और जो भी public figures होते हैं, उनके ओपर सीधा action लिया जा सकता है, और एक last में बड़ी important बात, अगर case FEMA, यह जो आपका FEMA act है ना, उसके तहत अगर आता है, तब तो जाएगा civil court में, और अगर PMLA act के अंदर में अगर case बन रहा है, तो वो जाएगा criminal court में, तो यहाँ पर यह case बन रहा है ना, तीनो के, ठीक है, तीनो cases के, दिल्ली का देखो, बिहार का देख लो, जारगन का देख लो, यह सारे के सारे आपके किसमें बन के आ रहा है यह आपके criminal act में, ठीक है जी, तो अब आपके सामने एक छोटा सा question, इस question का answer देने की कोशिश करिए, comment box में, I hope आपको यह video बहुत अच्छा लगा होगा, इसी तरीके से, next video में नई information के साथ में, नई details के सामें, एक बार हम फिर से मिलेंगे, thank you.